Hello everyone and welcome to DSGuruji. इस वीडियो में हम जानेंगे POCSO एक्ट के बारे में, pocso act संशोधन विधेयक 2019 के बारे में जानेंगे। ये जो pocso एक्ट है इसमें किस तरह का अमेंडमेंट हाल ही में किया गया है उसके बारे में जानेंगे। तो शुरुआत करते हैं pocso एक्ट संशोधन विधेयक 2019 को, इसी के बारे में जानते हैं। 18 जुलाई 2019 को महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति जुबिन ईरानी द्वारा राज्यसभा में यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण विधेयक 2019 पेश किया गया था। विधेयक यौन अपराधों से बच्चों के संरक्षण अधिनियम 2012 में संशोधन है। ये जो यौन अपराधों से बच्चों के संरक्षण अधिनियम 2012 है, इसमें संशोधन के तहत एक नया अधिनियम पेश किया गया है, नया विधेयक पेश किया गया है जिसका नाम है यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण संशोधन विधेयक 2019। अब pocso एक्ट क्या है? तो ये जो pocso एक्ट है ये अधिनियम बच्चों को यौन उत्पीड़न, यौन उत्पीड़न और अश्लील साहित्य जैसे अपराधों से बचाने का प्रयास करता है। कष्टजनक यौन उत्पीड़न अधिनियम के तहत यदि कोई व्यक्ति कष्टजनक यौन हमला करता है तो वह एक बच्चे के योनि, मुंह, मूत्र मार्ग या गुदा में उसके लिंग को घुसता है। एक बच्चा भी ऐसा ही करता है। बच्चे के शरीर में किसी अन्य वस्तु को सम्मिलित करता है। बच्चे के शरीर के अंगों पर अपना मुंह लगाता है। इस तरह के अपराध के लिए सजा सात साल से लेकर आजीवन कारावास और जुर्माना भी हो सकता है। विधेयक न्यूनतम सजा को औसत सात साल से बढ़ाकर दस साल करने को कहा गया है। इसमें आगे कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति 16 साल से कम उम्र के बच्चे पर मर्दाना यौन हमला करता है तो उसे 20 साल से लेकर आजीवन कारावास जुर्माने के साथ दंडनीय किया जा सकता है। और जो इसके अलावा अन्य उत्तेजित हमले किए जाते हैं उसके बारे में भी इसमें कहा गया है कि अधिनियम कुछ कार्यों को उत्तेजित यौन उत्पीड़न के रूप में परिभाषित करता है। इनमें ऐसे मामले शामिल हैं जब एक पुलिस अधिकारी, सशस्त्र बलों का सदस्य या लोक सेवक एक बच्चे पर कष्टजनक यौन हमला करता है। इसमें उन मामलों को भी शामिल किया गया है जहां अपराधी बच्चे का रिश्तेदार है या अगर हमला करने से बच्चे के यौन अंगों को चोट पहुंचती है या बच्चा गर्भवती हो जाता है। इस बिल में दो और अपराधों को जोड़ा गया है जो कि आक्रामक यौन हमले की परिभाषा है। इसमें और क्या-क्या शामिल किया गया है तो बच्चे की मौत के परिणाम स्वरूप जो हमला होता है या प्राकृतिक आपदा के दौरान या हिंसा के किसी भी समान स्थितियों में जो हमला होता है वो भी इसमें शामिल किया गया है। वर्तमान में बढ़े हुए मर्मज्ञ यौन मामलों की सजा 10 साल से लेकर आजीवन कारावास और जुर्माना है। विधेयक में न्यूनतम सजा 10 साल से बढ़ाकर 20 साल और मृत्यु दंड की अधिकतम सजा इसमें दी गई है। अब ये जो हमले हैं ये इस अधिनियम के तहत यौन हमले में ऐसी क्रियाएं शामिल हैं जहां एक व्यक्ति योनि, लिंग, गुदा या बच्चे के स्तन को बिना प्रवेश के यौन इरादे से छूता है।
बढ़े हुए यौन हमले में ऐसा मामले शामिल हैं जहां अपराधी बच्चे का रिश्तेदार है या अगर हमला बच्चे के यौन अंगों को घायल करता है। इस विधेयक में यौन उत्पीड़न की परिभाषा में दो अपराध शामिल हैं। अब जो जो अपराध है वो है, एक तो है प्राकृतिक आपदा के दौरान किए गए हमले और किसी भी हार्मोन या किसी रासायनिक पदार्थ का प्रयोग करके यौन कार्य करने के लिए प्रेरित करना इसमें शामिल है। अब इसका जो उद्देश्य होता है, असली उद्देश्य, अधिनियम के तहत एक व्यक्ति यौन प्रयोजनों के लिए किसी भी रूप से मीडिया में किसी बच्चे का उपयोग करने पर अश्लील उद्देश्यों के लिए बच्चों का उपयोग करने का दोषी है। यह अधिनियम उन व्यक्तियों को भी दंडित करता है जो बच्चों का उपयोग यौन उद्देश्य के लिए करते हैं। विधेयक बाल पोर्नोग्राफी को एक स्पष्ट चित्रण के रूप में परिभाषित करता है, जिसमें वास्तविक रूप से एक बच्चे के फोटोग्राफ, वीडियो, डिजिटल या कंप्यूटर जनित छवि शामिल है। इसके अलावा विधेयक कुछ अपराधों के लिए दंड को बढ़ाता है, जैसा कि तालिका एक में दिखाया गया है। अब यहाँ पर एक तालिका भी दिखाई गई है इसके बारे में। तो इसके अलावा इसमें जो जो चीजें शामिल की गई है वो है कि एक बच्चे को शामिल करने वाले अश्लील सामग्री को नष्ट करने या हटाने या रिपोर्ट करने में विफल करना, रिपोर्टिंग के उद्देश्य को छोड़कर ऐसी सामग्री को प्रकाशित, प्रसारित या प्रदर्शित करना या वितरित करना भी इसमें शामिल है। तो दोस्तों ये था POCSO एक्ट अमेंडमेंट संशोधन विधेयक, इसका है 2019। Thank you so much, thanks for watching.